महाराष्ट्र में दिख रहा है ajit pawar की power politics का ट्रेलर। महाराष्ट्र में शुरू हो गई मंत्रालयों की बंदरबांट। क्या वाकई काम कर गई ncp के बागी ajit pawar की तिकड़म? जी हां, ncp में विधायकों की टूट के बाद से जारी power politics और तिकड़म का खेल अब अपने क्लाइमेक्स तक पहुंचता दिख रहा है। इस पूरे घटनाक्रम में राजनीति के माहिर खिलाड़ी समझे जाने वाले sharad pawar को पटखनी देने वाले उनके भतीजे ajit pawar अब पूरी तरह कामयाब होते दिख रहे हैं। अब जरा पीछे चलते हैं। अब से 6 दिन पहले महाराष्ट्र से एक बड़ी खबर आती है जिससे सियासी गलियारों में हड़कंप मच जाता है। उस दिन ncp में बगावत हो जाती है और करीब 25 विधायक ajit pawar के खेमे में आ जाते हैं। लेकिन बात यहीं पूरी नहीं होती। एक ओर जहां बीजेपी का प्लान कामयाब होता है तो दूसरी ओर अब मामला है मंत्रालयों के बंटवारे का, जो अब तक लटका हुआ है। अब शिंदे सरकार में ajit pawar अपना हिस्सा मांग रहे हैं क्योंकि उन्हें चाहिए कोई मलाईदार मंत्रालय। जाहिर है कि मलाईदार मंत्रालय की जब बात आती है तो इसमें वित्त मंत्रालय और गृह मंत्रालय काफी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। ajit pawar वित्त मंत्रालय मांग रहे हैं, इसलिए अब इस बात के पुख्ता संकेत मिल रहे हैं कि ajit pawar को वित्त मंत्रालय दिया जा सकता है। बस इसका औपचारिक ऐलान होना बाकी है। दूसरा मंत्रालय यानी गृह विभाग अभी डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस के पास है, तो ये मंत्रालय किसे मिलेगा? क्या फडणवीस से ही मंत्रालय छीना जाएगा? क्योंकि ऐसी भी खबरें हैं क्योंकि देवेंद्र फडणवीस को केंद्र सरकार में कहीं एडजस्ट किया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो क्या देवेंद्र फडणवीस की जगह ये मंत्रालय ajit pawar के किसी विधायक को सौंपा जाएगा या फिर खुद ajit pawar ही इसे संभालेंगे? ajit pawar के 8 मंत्री शिंदे सरकार में शामिल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक उनके मंत्रालयों का बंटवारा नहीं हो पाया है। निश्चित तौर पर उनकी नजर भी अच्छे विभागों पर होगी। अभी पिछले दिनों ajit pawar और प्रफुल्ल पटेल ने दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की है। इससे ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि प्रफुल्ल पटेल को भी कोई मलाईदार मंत्रालय मिल सकता है। संभव है कि उन्हें गृह मंत्रालय की कमान सौंप दी जाए। Inde News की रिपोर्ट।